जय मसीह के दोस्तों, आज के स्वर्गीय मन्ना का भाग हमने लिया है अय्यूब की पुस्तक, उसका बारहवां अध्याय और उसका सातवां, आठवां, नवां वचन। वचन कहता है, परंतु अब पशुओं से पूछ, वे तुझे सिखाएं, आकाश के पक्षियों से वे तुझे बताएं, पृथ्वी से बात कर, वो तुझे शिक्षा दे, समुद्र की मछलियां तुझे समझाएं। इन सबों में से कौन नहीं जानता कि ये सब यहोवा ही के हाथ से हुआ है। धन्यवाद पिता परमेश्वर। वचन हमें बताता है कि परमेश्वर ने सृष्टि की रचना की और इंसानों को बनाने से पहले उसने जानवरों और पक्षियों को बनाया और जानवरों और पक्षियों के नाम रखे गए। धन्यवाद पिता परमेश्वर। उन्हें समझ दी, उन्हें बताया और वो जानते हैं पशु पक्षी की परमेश्वर कौन है, सृष्टि का कर्ता कौन है, रचयिता कौन है, कौन है जिसने प्रकृति बनाई, कौन है जिसने उनके पंखों को बनाया, कौन है जो उन्हें सांसें देता है, कौन है जो उन्हें दाना देता है, जो उन्हें उनकी भूख मिटाता है। वो कभी नहीं भूलते हैं, वो कभी नहीं भूलते हैं। इसलिए वो पक्षी, इसलिए वो पक्षी हमेशा लहलहाते रहते हैं, चहचहाते रहते हैं और आनंद से इधर उधर उमड़ते हैं तक, और वो बताते हैं, परमेश्वर की गवाही देते हैं कि हम परमेश्वर के आकाश के नीचे कितने आनंदित हैं। कभी भी किसी पक्षी को आपने नहीं देखा होगा कि वो शिकायत करे। हालेलुया। हम धन्यवाद देते हैं पिता परमेश्वर का। लेकिन मनुष्य परमेश्वर की सृष्टि है, परमेश्वर की समानता स्वरूप में रचा गया है और वो परमेश्वर के दिए हुए आशीष को महसूस नहीं कर पाता, उसकी कदर नहीं कर पाता, उसकी कीमत नहीं जान पाता। हालेलुया। पतरस रात भर मछलियां पकड़ता रहा और मछलियां अपने आप को बचाती रहीं पतरस के जाल में आने से, और वो छुपती रही और वो जाल में नहीं आई। लेकिन जैसे ही उन मछलियों ने यीशु मसीह की आज्ञा को सुना, जैसे ही उन मछलियों ने यीशु मसीह की मर्जी को जाना, जैसे ही उन मछलियों ने जाना कि मेरा प्रभु, मेरा रचयिता, मेरा दाता क्या चाहता है, उसी समय सारी मछलियां उस झील में आ गईं और पतरस के जाल में फंस गई। उन्होंने अपने आप को फंसा दिया। उन्होंने बताया कि वो कितना प्यार करती हैं, कितना प्यार करती हैं परमेश्वर की आज्ञा से, परमेश्वर के आदेश से, परमेश्वर की इच्छा के लिए वो अपने आप को कुर्बान करने के लिए एक पल भी उन्होंने नहीं लगाया, कुर्बान हो गए। सुअर, सुअर जिनके, जिनके अंदर दुष्टात्माओं को भेजा गया, हालेलुया, वो दुष्टात्माओं को लेके फिरे नहीं, उन्होंने अपने आप को उस झील में डुबो दिया। तकरीबन 6000 दुष्टात्माओं को उन 2000, अ, सुअरों ने डुबो दिया। क्यों? क्योंकि परमेश्वर की यही इच्छा थी, परमेश्वर यही चाहता था। मेरे दोस्तों, अगर हम Bible पढ़ेंगे तो हम जानेंगे कि जानवर, जानवर मनुष्य से, से ज़्यादा परमेश्वर से प्रेम करते हैं और समर्पित हैं उसके लिए। दोस्तों, आज हम जब अपने आप को देखते हैं तो कहीं ना कहीं हमें संसार दिखता है, कहीं ना कहीं हमें अहम दिखता है, कहीं ना कहीं हमारा परिवार हमारे जीवन में पहला स्थान लेकर आता है। लेकिन नहीं मेरे दोस्तों, हमारे जीवन में पहला स्थान सिर्फ और सिर्फ परमेश्वर का है, सिर्फ और सिर्फ यीशु का है, जिसने अपने इकलौते पुत्र को, जिसने अपने बलिदान को क्रूस पर दिया ताकि हम शुद्ध और पवित्र हो जाएं, ताकि हम आशीष पाएं। इसलिए दोस्तों, जिस परिवार को चुना है परमेश्वर ने, जिसको चुना है वो जानता है और वो अपनी जान देने से भी नहीं बिदकता है, वो पीछे नहीं हटता है, क्योंकि वो जानता है कि परमेश्वर ने उसके लिए क्या किया है। वो जानता है कि मौत के बाद जीवन है। वो मौत, वो, वो, वो जानता है कि परमेश्वर की इच्छा ही उसके जीवन में सबसे ज़रूरी है। इसलिए मेरे भाई, मेरे दोस्त, उस आशीष को, उस कृपा को, उस परमेश्वर की इच्छा को अपने जीवन में सबसे पहला स्थान दीजिए, सबसे पहला स्थान दीजिए। और सोचिए, रोज जब हम प्रार्थना करें तो हम सोचें कि हमारे जीवन से परमेश्वर की क्या इच्छा है, परमेश्वर क्या चाहता है, परमेश्वर हमारे जीवन को कैसे उपयोग करना चाहता है। और मैं विश्वास करता हूं कि पवित्र आत्मा हमें और आपको ज़रूर बताएगा कि आपको क्या करना है। धन्यवाद देते पिता परमेश्वर, जब हमारे भाई बहन प्रार्थना करें, परमेश्वर इनको, इनको मार्ग दिखाइए कि परमेश्वर आपने किसके लिए और किस इच्छा के लिए परमेश्वर ने आपने इनको चुना है। यीशु मसीह के नाम से सुनने वाले हर भाई बहन के लिए आशीष, सुख और चंगाई मांगते हैं। प्रार्थना आपने सुनी, कबूल की। आमीन, आमीन, आमीन।